फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी बहुत ही टेस्टी और मसालेदार मसाला paneer kulcha. इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो फिर प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच सरसों का तेल लिया है और इसमें एक प्याज को काट कर इसे हम हल्का कलर चेंज होने तक भून लेंगे। आप तेल की जगह पे बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब एक शिमला मिर्च, एक टमाटर और हरी मिर्च को डालकर हल्का सा भून लेंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। अब आधा चम्मच हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और एक से दो मिनट तक हम इसे भी भून लेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। ये भून गया है तो अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक को डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक डालने के बाद अब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने एक चम्मच सब्जी मसाला डाला है और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप मिर्च पाउडर और ज़्यादा डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च डाला है तो यह बैलेंस हो जाएगा। अब 200 ग्राम मैंने paneer लिया है, इसे अच्छे से मैश करके डाल दिया है। इसे सब्जियों के और मसालों के साथ अच्छे से हम इसे भून लेंगे। इसे हमें चार से पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए भूनना है। मसाला paneer का तैयार हो गया है। तो अब ये मैंने kulcha लिया है, यह आटा वाला kulcha है। आप मैदा वाला kulcha भी ले सकते हैं, यह मार्केट में आसानी से मिल जाती है। अब यहाँ पर मैंने एक साइड में मेयोनीज लगाया है और दूसरे साइड में हम टोमेटो सॉस को लगा देंगे। आप अगर मेयोनीज ना हो तो हरी चटनी भी यूज़ कर सकते हैं, धनिया और पुदीना वाली। अब इसके ऊपर हम paneer को अच्छे से फैला लेंगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसी तरह से हम दूसरा भी फैलाकर सेट कर लेंगे। अब एक तवे को गर्म करेंगे और उसके ऊपर मैंने एक चम्मच रिफाइंड तेल डालकर इसे अच्छे से फैला लिया है। आप तेल की जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे लगातार प्रेस करते हुए हम चार से पाँच मिनट तक सेक लेंगे। फ्लेम को हमें हाई बिल्कुल नहीं रखना है। अब इसे क्रिस्पी होने तक और कलर चेंज होने तक हम इसे सेकेंगे और kulcha हमारा बनके झटपट तैयार हो जाएगा। बच्चों के लंच बॉक्स में इसे दे सकते हैं या नाश्ते में, सभी को पसंद आने वाला है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।